कि 8259 कमांड वर्ड प्रोग्रामिंग देखे 8259 जब इंटरफेस कनेक्शन करेगा 8080 यह प्रोग्राम है एक 8259 इंटरफेस करना है 8086 के साथ जबकि 8259 इसमें स्पेसिफिक कंडिशन दी गई है सिंगल लेवर्ड ट्रिग्रिंग मोड पे है जिसमें कॉल अड्रेस इंटरवल है 4 बाइट का नोन बफर मोड है नन स्पेसिफिक फूलनेस्टिंग मोड है और जो 8259 का सेट ओप्रेशन है उसमें IR6 मांस्ड है सिर्फ IR6 मांस्ड है IR4 जिसको बोटम पोलारिटी लेवल पे शो किया गया है और EOI जो की स्पेशल EOI मोड पे 8259 है रीड करना है IRR और ISR को IRR इन जो मारे इंटरप्ट रिक्वेस्टर होते हैं और ISR यानि की इन सर्विस रिजिस्टर होते हैं इन टू रिजिस्टर बीएच और बीएच और बीएच और बीया ने से रिस्पेक्टिवली और जो आई यार 3 है 8259 का वो टाइप है 80H अब इसमें हम इसे कंट्रोल वर्ड को क्या करेंगे देखें कंट्रोल वर्ड कैसे हम इसमें प्रोग्राम कर सकते हैं देखें इनिशिलाइजेशन कमांड वर्ड फोर होते हैं 1234 सबसे पहले ICW1 करेंगे इन्होंने सबसे पहले फर्स्ट बीट है IC4 की यह सारे हम कर चुके हैं हमने सिर्फ इस पर प्रोग्राम करना है IC4 की जरूरत है यह नहीं है IC4 की जरूरत है क्योंकि यह कनेक्शन है 8086 के साथ और IC4 8086 के साथ इसलिए यह बीट रहेगी 1 अगर यह 1 होगी इसका मतलब ICW4 की जरूरत है अगर 0 मतलब नहीं है मतलब अभी हाँ मेज जरूरत है नीजस्ट और और यह सेज़्ट ह लगने सिंगल 8-59 है अगर ज्यादा होते तो 0 होती सिंगल है थीका mêmes थीक है कासकेड नहीं है तो यह single में रहेगा 8259 single है next है next bit जो रहेगी वो address interval को show करेगी कितना address interval है four four bytes का address interval है क्योंकि अगर यह bit zero होती है तो eight bytes का address interval होता है यह one है इसलिए four bytes को हमें given है कि देखिए और next है LTIM यह शो करेगा कि लेवर्ट ट्रिगरिंग है कोश्चन में हमें given है कि यह लेवर्ट ट्रिगरिंग मोर्ट तो यह one रहेगी मतलब one मतलब इल्यावर्ट ट्रिगरिंग है अगर इस जीरो होती है तो एज ट्रिगरिंग होती है नेक्स है डिव डिफोर जो की one ही होता है यह हमेशा one ही रहेगा next है d5 d6 d7 अगर 8086 के साथ 8259 connected है तो यह don't care होती है यानि कोई भी कुछ जीरो हो या वानों कोई फरक नहीं पड़ता सिस्टम में अगर वो 8086 के साथ connected है तो interface किसके साथ हो रहा है 8086 के साथ तो यह intimate किया ठीक है ना यह हम explanation से हम अपने पुराने टॉपिक में करे चुपे हैं next time next time icw2 इसमें क्या दिया गया है कि IR3 जो 8259 जिसका टाइप है 80H वो IR3 को स्लेक्ट करेगा मतलब 80H मतलब A0 तो 1 की रहेगी icw2 के लिए T71 रहेगा बाकि सब 0 क्योंकि यह 40 और यह 000 बन जो की 8 को शो करेगी यह यह 80H तो IR3 स्लेक्ट होगा next जाते हैं icw3 पे icw3 देखे इसमें कोई भी स्लेव कनेक्टिड नहीं है यह शो करता है कि मास्टर मोड है स्लेव मोड है तो कोई भी स्लेव कनेक्टिड नहीं है इसी वजा से यह जो होगी हमारी सब 0 रहें सारी 00000 तो इसका जो icw3 का जो एड्रेस होगा वह होगा 00H यह सारी यह 40 यह 400 00 icw300 क्योंकि वह स्लेव मोड में नहीं है नेक्स्ट है क्योंकि देखे स्लेव मोड में अगर एक और 8259 स्लेट होगा तब स्लेव मोड में होता है icw4 इनिट्रेशन कमांड में हमने icw1 में जो इसकी d0 bit थी उसको 1 किया था इसका मतलब था कि icw4 की जरूरत है अगर वह 0 होती तो icw4 की जरूरत नहीं होती अब icw4 की जरूरत क्यों है यह देखते हैं देखिए msmall mpm यह bit show करती है कि interface किसके साथ कर रहा है 825 में अगर यह bit 1 होती है तो 8086 के साथ interface होता है ठीक है ना तो 8086 के साथ interface हा तो ebit 1 रहेगी यह इसकी जरूरत है next है ea ea यह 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 ओटमेटिक end of interrupt d1 bit अगर यह 1 होती है तो यह show करती है कि automatic end of interrupt हो रही है लेकिन इसमें क्या question में दिया गया है normal end of interrupt mode है यह यह special end of normal end of interrupt mode है तो इस condition में यह 0 रहेगी यानि कि normal end of interrupt है next है buffer और master slave अगर यह bit 1 होती है तो master mode वर करता है लेकिन अगर यह bit 0 होती है तो slave mode वर करता है लेकिन अगर यह bit 0 होती है तो master slave bit को neglect कर दिया जाता है इसलिए यह भी 0 ली गई है इसका मतलब है कि यह non buffer mode है next है sfm जो कि special full nesting mode को show करेगी इसमें क्या दिया गया है कि non special full nesting mode है इननी full nesting mode नहीं है यह भी t3 वज़े से 0 रहेगी यानि कि full nesting mode mask रहा है अगर mask नहीं होता तो यह one होती है ठीक है d5, d6 और d7 यह 000 ही रहती है और जो a0 है वो one ही रहती है icw4 के लिए यह तो सारे होगे इनिशिलेशन कमांड वर्ड फोर्ट है यह सारे और इसका जो एड्रेस है वो है 0000 यानि 00001 यानि की 101 यह इसका एड्रेस है आप देखते हैं ओप्रेशन कमांड वर्ड क्योंकि देखे सब कुछ कोशन में गीवन होगा ओप्रेशन कमांड वर्ड OCW1 यह भी थ्री टाइपस के होते हैं तो m0 से m01 में m0 से m7 मास्क और नोन मास्क को शो करती है यानि कि अगर यह bits 1 है तो मास्क सेट है मास्क है वो और अगर 0 है तो मास मास्क री सेट है वो मास्क नहीं है इसी तरह से ही 8259 में दिया गया है operation with IR6 मास्क यानि यह वाली बिट जो होगी वो मास्क होगी यानि वन होगी और बाकि सब होगी 0 तो इसका IR6 मास्ड है यानि D6 मास्ड है A259 की तो OCW1 का जो एड्रेस होगा वो 40H होगा 01004000H यानि 0H 40H नेक्स्ट है OCW2 ओपरेशनल कमांड वर्ड्स देखे ओपरेशनल कमांड वर्ड्स देखे ओपरेशनल कमांड में 2 में A0 तो 1 ही रहती है नेक्स्ट है D5, D6 और D7 मिलके वर्ड करती है जो रोटेट जो रोटेट का काम रहेगी जो end of interrupts को शोग करेगी और specific rotation को शोग करेगी तो इन्हों ने कहांगे specific EOI mode है दिया गया को question में कि specific EOI mode है तो इस condition में D7 बन रहेगी और D5 बन रहेगी तो यह specific EOI command है with rotating polarity के साथ तो यह specific EOI command को शोग करेगी नेक्स्ट है D7 और D4 जो कि दोनों 0 ही रहेगी नेक्स्ट है D0, D1, D2 यह रहेगी 1, 0, 0 क्यों? क्योंकि इन्हों ने दिया है कि जो bottom priority है यह bottom priority को शोग करती है न तो IR4 bottom priority level है तो 1, यह जो 0 है यह 1, 0, 0 यह 4 को शोग करेगी ना यानि 104 शोग करते है जो बाइंदरी हार को D7 में convert रहेगी तो IR4 bottom priority level है 0, 1, 0, 0 यह 4 को शोग करते है E4H next OCW3 जो कि last operation command word है last operation command word किसलिए use होता है कि क्या read करना है IRR interrupt request register या ISR in service register किसको read करना है इसलिए use होता है इसका तो अब देखिए D5 और D6 bit जो कि show करेगी special mask mode question में क्या दिया गया है कि यह special mask mode पे है तो इस time पे यह दोनों bit क्या रहेंगी 1 1 रहेगी D7 0 ही रहती है यह special mask mode show करेगा D4 0 रहेगी D3 1 रहेगी D2 P जो कि pool को show करती है यह रहेगी 0 क्योंकि इसमें कोई भी pulling command नहीं है no pool command इसलिए यह pool क्या रहेगी 0 रहेगी अगर दिया होता कि pool command है तभी यह 1 होती otherwise 0 next time D0 D1 अगर D1 1 होती है और D0 0 होती है तब तो interrupt request registers read होती है और अगर RR यानि कि D1 1 होती है दी 0 भी 1 होती है तो ISR in service register read होती है यह दोनों भी decide करते हैं देख लिए रीड करना है IRR को भी ISR को भी दोनों को read करना है इसलिए दो show के गए है IRR के लिए 10 रहेंगी और ISR के लिए 11 रहेंगी यह है हमारे operation command word 3 यहाँ पर हमारे operation command word की जो programming है वो खतम होते हैं जो command words की programming थेंक यू इस वीडियो को देखने के लिए थेंक यू और जाद अप्डेटिंग वीडियो के लिए आप हमारे चनल learn and grow पर subscribe कर सकते हैंगे कर दो कर दो लिए सर्वेंग लिए